Assalam.o.Alaikum friends, मैं Muhammad Rashad और आज ये छोटी सी एक वीडियो ट्यूटोरियल के तौर पे उन तमाम लोगों के लिए जो मेरे साथ जुड़े हुए हैं और कैनवा को लर्न कर रहे हैं और उन्होंने मुझसे पूछा कि हम लोग कैनवा प्रो कैसे हासिल कर सकते हैं, क्योंकि जो कैनवा प्रो के फ़ीचर्स हैं वो हम लोग कैनवा के सिंपल अकाउंट के ऊपर यूज़ नहीं कर सकते। और अगर कोई हम लोग कैनवा के टूल्स को इस्तेमाल करते हुए, कैनवा के फ़ीचर्स को इस्तेमाल करते हुए अगर हम लोग कोई फ़ीचर को यूज़ करते हैं तो वो या तो वीडियो डाउनलोड नहीं होती या फिर वो थंबनेल या जो कैनवा का वाटर मार्क है वो उसके ऊपर आ रहा होता है। तो आज आप लोगों को मैं बताऊंगा कि हम लोग फ्री में कैनवा प्रो कैसे लेंगे, क्योंकि बहुत सारे लोग पेड की बात करते हैं। तो मैं समझता हूं कि जब हमारे पास फ्री वाला एक सोर्स है तो हमें वो क्यों इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। तो इसके लिए चंद छोटे छोटे बिल्कुल सिंपल से स्टेप्स हैं जिनको आप लोगों को फॉलो करना है और आप लोगों को कैनवा प्रो की एक्सेस मिल जाएगी। सबसे पहले आप लोग प्ले स्टोर पे जाएंगे। प्ले स्टोर पे जाने के बाद आप लोग यहाँ पे लिखेंगे लर्न विद शाजील। ये शाजील साहब जो हैं ये मेरे टीचर हैं और इनके पास एक टीचर का अकाउंट है जिसमें ये स्टूडेंट्स को ऐड करते हैं और हमें कैनवा प्रो के तमाम फीचर्स की एक्सेस फ्री में मिल जाती है। तो आप लोग इस तरह से लर्न विद शाजील को ओपन करेंगे, क्योंकि ऑलरेडी मेरे पास ये एप्लीकेशन इंस्टॉल्ड है। तो यहाँ पे आप देखें ये वाला इनका इनकी तस्वीर का यहाँ पे लोगो है और ये मेरे पास ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है। तो मैं इसको ओपन करूँगा। ओपन करने के बाद हम लोगों को इस तरह का कुछ ओवरव्यू देखने को मिलेगा, एप्लीकेशन का इंटरफेस देखने को मिलेगा। हम लोग नेक्स्ट नेक्स्ट करेंगे और फिर यहाँ पे जाके इनके साथ अपना एक अकाउंट बनाएंगे। ठीक है, इनके साथ एक अकाउंट बनाएंगे। अकाउंट बनाने के बाद I think मेरा ख्याल है मेरा अकाउंट यहाँ पे ऑलरेडी बना हुआ है क्योंकि मैंने इनकी ऑलरेडी एक्सेस ली हुई है। ठीक है, तो हम लोग जाएंगे यहाँ पे इनके साथ अकाउंट बनाएंगे। इंटरनेट थोड़ा स्लो है जिस वजह से शायद प्रॉब्लम हो रहा है। साइन इन, ठीक है, तो लॉगिन विद गूगल मैं करता हूँ क्योंकि मेरा ऑलरेडी यहाँ पे अकाउंट है इनके साथ। तो जो मेरा जीमेल यहाँ पे लगा हुआ है मैं उसी के साथ इसको लॉगिन कर लूँगा। लॉगिन करने के बाद बिल्कुल छोटा सा प्रोसेस आगे है जो कि आप लोगों के साथ मैं शेयर करूँगा कि देखिएगा ये लॉगिन हो जाता है और बाकी का स्टेप वो आप लोगों के सामने आ जाएगा। ओके, Choose type of login और रजिस्टर। ओके, ये देखें मेरा अकाउंट क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पे लॉग्ड इन है और मैंने सिर्फ इसको साइन इन किया है यहाँ पे। अब क्या है, यहाँ पे आके लोग फंस जाते हैं। वो स्टेप कौन सा है, हम लोग जाएंगे, ये जो हमारे पास मैसेज का बटन है ये वाला, यहाँ पे हम लोग जाएंगे और हमारे पास यहाँ का इनका अपना जो बिल्ट इन फीचर है, बिल्ट इन फीचर है वो आ जाएगा। तो फिर क्या होगा, फिर क्या होगा कि हम लोग यहाँ पे देखें उनका जो automatic
Hi Rashad Asi, welcome to the virtual assistant.
Okay,
I hope that you're doing great. Let me know if I can help you with freelancing and development.
Okay, यहाँ पे वो हमें तीन चार ऑप्शंस दे रहा है, बॉट जो है ना उनका जो लगाया हुआ है कि कैनवा प्रो की एक्सेस चाहिए हमको, तो मैं इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा। फिर वो बोलेगा कि क्या आपके पास ऑलरेडी कैनवा के ऊपर अकाउंट क्रिएटेड है और
Sure. Do you have an account on Canva? If no, then please sign up first by clicking on this link.
Okay, यहाँ पे वो कह रहा है कि अगर आपका साइन अप नहीं हुआ हुआ कैनवा के ऊपर तो आप साइन अप कर लें, और अगर आपका साइन अप है तो फिर जो है वो आप येस का दबाएं। ओके, मैं येस का करता हूँ तो मुझे आगे बताएगा।
That's awesome, Rashad Asi. Please tell me your email and I will add you to the Canva Pro within 48 hours.
फिर यहाँ पे वो ऑटोमेटिकली वो वाला ईमेल जो यहाँ पे उनके अकाउंट के ऊपर लगा हुआ है वो आपको सजेस्ट करेगा कि आप ये ईमेल करें। अगर आपका ये ईमेल नहीं है तो आप यहाँ पे अपना वो वाला ईमेल टाइप करेंगे जिसके ऊपर आपने कैनवा का अकाउंट बनाया हुआ है। आप यहाँ पे वो ईमेल एंटर करेंगे। फॉर एग्जांपल मेरे पास यही ईमेल है कैनवा के ऊपर, ठीक है। तो यहाँ पे लास्ट पे वो जब ईमेल सबमिट कर देते हैं,
5 stars on Google Play and share this app with your friends.
Okay, तो यहाँ पे वो फाइव स्टार की डिमांड कर रहा है, तो हमारा फाइव स्टार देने से कुछ नहीं जाता, हम लोग इनको हम लोग इनको फाइव स्टार दे देंगे। और इस तरह से क्या होगा कि विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स हम लोगों को हमारे ईमेल के ऊपर एक इनविटेशन आ जाएगा जिसमें वो हमें प्रो की एक्सेस दे देंगे। और इसके लिए आपको बाकायदगी से 24 घंटे के दौरान हमें अपना ईमेल चेक करने की ज़रूरत है। तो इस तरह से हमें बिल्कुल free of cost Canva Pro की एक्सेस मिल जाएगी। उसके बाद क्या करना है, कुछ लोगों को एक्सेस मिल जाती है लेकिन उनको पता नहीं चलता कि उन्होंने उसको कैसे चेक करना है। जब ईमेल आ गया, ईमेल आने के बाद हमने उस इनविटेशन पे एक्सेप्ट इनविटेशन पे क्लिक किया तो वो हमें डायरेक्टली लैंड करवाएगा हमारे कैनवा अकाउंट के ऊपर। और जब हम लोग कैनवा अकाउंट के ऊपर आ जाएंगे, अगर तो हम लोग मोबाइल के ऊपर हैं तो मोबाइल के ऊपर हमारे पास ये मेन्यू के बटन में जाएंगे हम लोग, और ये जो हमारी ऊपर प्रोफाइल आ रही है यहाँ पे हमारे पास ये राइट साइड पे डाउन एरो का एक बटन है। तो यहाँ पे आप देखें जितना भी मेरे पास प्रो के अकाउंट हैं वो मेरे नज़र आ रहे हैं। तो ये learn with Shajeel L W S academy की भी मेरे पास एक्सेस है, तो यहाँ पे वो एक्सेस भी मेरे पास शो हो जाएगी। इस तरह से हम लोग एरो डाउन बटन से हमारा वो प्रो वाला अकाउंट सेलेक्ट कर लेंगे जो हमारे अकाउंट के अंदर मौजूद होगा और प्रो के फीचर्स हम लोग बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट इस्तेमाल कर सकते हैं। I hope कि ये वीडियो आप लोगों को हेल्प करेगी कैनवा प्रो का अकाउंट फ्री में हासिल करने के लिए। तो इस तरह की मज़ीद वीडियोज़ हासिल करने के लिए आप मेरे साथ जुड़े रहें। मैं आप लोगों को मज़ीद इस तरह की फ्री वाले सोर्सेज़ के वीडियोज़ बना के देता रहूँगा। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।